नमस्कार दोस्तों, udaan ias academy के इस ई लर्निंग प्लेटफॉर्म पे मैं मोहम्मद रियाज खान आप सभी का स्वागत करता हूँ। udaan ias academy ने cgpsc(PRE) की टेस्ट सीरीज जो स्टार्ट की थी उसके पाँच मेगा टेस्ट में पूछे गए इंडियन ज्योग्राफी के प्रश्नों पे आज हम बात करेंगे। वो लोग जो टेस्ट दिए थे वो भी और जो लोग टेस्ट नहीं दिए थे उनके लिए भी ये वीडियो लाभदायक हो सकता है। इस वीडियो में हम बात करेंगे कि मेगा टेस्ट के में पूछे गए इंडियन ज्योग्राफी के प्रश्नों को हम कैसे आसानी से समझ सकते हैं और उसे बना सकते हैं। चलिए इस वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको एक इन्फॉर्मेशन देना चाहूंगा कि udaan ias academy ने अपनी एक न्यू ब्रांच स्टेब्लिश की है बिलासपुर में, जिसे पीएससी का हब कहा जाता है। वहां हमने अपनी उड़ान भर ली है और अब वहां पे हमने अपनी बैचेस भी स्टार्ट कर रहे हैं। बैचेस की इंफॉर्मेशन के लिए आपको मैं बताना चाहूंगा कि उन्नीस फरवरी को, उन्नीस फरवरी से बिलासपुर में हम बैचेस स्टार्ट कर रहे हैं। क्रैश कोर्स की दो बैचेस स्टार्ट करेंगे, मॉर्निंग और इवनिंग में। समय रहेगा सात बजे से ग्यारह बजे के बीच का और शाम का समय रहेगा चार बजे से लेकर आठ बजे तक। इसके अलावा cgpsc(PRE) और मेंस की फाउंडेशन बैच भी स्टार्ट कर रहे हैं सुबह सात से दस की। इसके अलावा शिक्षक भर्ती का भी बैच स्टार्ट कर रहे हैं पांच से आठ का। cgpsc(PRE) और व्यापम की भी बैच स्टार्ट कर रहे हैं दोपहर में ग्यारह से दो। यानी कि प्री के बाद मेंस के एग्जाम को देखते हुए क्रैश कोर्स स्टार्ट की जा रही है। आगामी cgpsc(PRE) के एग्जाम के लिए प्री प्लस मेंस की फाउंडेशन बैच स्टार्ट कर रहे हैं। शिक्षक भर्ती के लिए विशेष शिक्षक बैच, भर्ती बैच और इसके अलावा प्री और व्यापम को ध्यान में रखते हुए प्री और व्यापम की बैच स्टार्ट कर रहे हैं। ध्यान रखिएगा उन्नीस फरवरी को बिलासपुर हमारे न्यू ब्रांच में, और ये बैच बिल्कुल हमारी हर बैचेस की तरह ऑनलाइन, ऑफलाइन और रिकॉर्डेड मोड पे होगी। तीन दिन की डेमो क्लासेस दी जाएगी, ठीक। उसके बाद यहाँ पे देखिएगा अनुभवी विषय विशेषज्ञों द्वारा और चयन अधिकारियों द्वारा कक्षाएं ली जाएगी। इसके अलावा लाइब्रेरी की फैसिलिटीज, नोट्स की पीडीएफ की फैसिलिटीज, प्रिंटेड नोट्स की फैसिलिटीज, एसी की फैसिलिटीज, वो सारी फैसिलिटीज जो एक विद्यार्थी उम्मीद करता है अपनी पढ़ाई के दौरान, वो सारी फैसिलिटीज आपको दी जाएगी इस बैचेस में, इस ब्रांच में। तो याद रखिएगा बिलासपुर ब्रांच में सारी बैचेस स्टार्ट हो रही हैं। बिल्कुल अगर आप तैयारी करना चाहते हैं तो ये आपके लिए एक सुनहरा अवसर होगा। चलिए अब अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं। हमारा पहला प्रश्न है, पहला प्रश्न देखिए पूछ रहा है कि भारतीय उपमहाद्वीप की तीन महत्वपूर्ण नदियों का स्रोत बृहद हिमालय में मानसरोवर झील के निकट है, निम्नलिखित में से कौन सी वे नदियां हैं? तो पूछ ये रहा है कि भारतीय उपमहाद्वीप की वो तीन नदियां जो ग्रेट हिमालय में या ग्रेट हिमालय के उस पार तिब्बत के मानसरोवर झील से निकलती हैं। तो यहां पर ध्यान दीजिएगा कि ये हो गया आपका ग्रेट हिमालय, मिड हिमालय, शिवालिक हिमालय। उस पार तिब्बत में झील हो गई आपकी मानसरोवर झील। मानसरोवर झील के निकट तीन, अ, नदियां निकलती हैं। सबसे पहली नदी है आपका सोनोखिया ग्लेशियर से निकलने वाली सिंधु नदी, सोनोखिया ग्लेशियर से निकलने वाली सिंधु नदी, याद रखिएगा। दूसरा यहां पर एक झील है जिसका नाम है जिसका नाम है राकस ताल झील, जिसको राक्षस ताल झील भी कहते हैं। वहां से एक नदी निकलती है जिसका नाम है सतलज नदी। अभी फ्लो नहीं करवा रहा हूं, सिर्फ उद्गम और उसका, उससे निकलने वाली नदी पे बात कर रहे हैं। तो मानसरोवर झील के निकट सोनोखिया ग्लेशियर से सिंधु नदी, मानसरोवर झील के निकट राक्षस ताल झील जिसे राक्षस ताल झील भी कहते हैं, से सतलज नदी, और यहां पर राइट साइड एक ग्लेशियर है जिसका नाम है चेमा युंगडुंग। नाम याद रखिएगा, चेमा युंगडुंग ग्लेशियर से निकलती है कौन सी नदी? ब्रह्मपुत्र नदी। ये हिमालय के उस पार की नदी है जिसको कहते हैं पूर्ववर्ती नदी। याद रखिएगा, अगर आपसे पूछ दिया जाए हिमालय की पूर्ववर्ती नदियां कौन सी है, तो जो हिमालय के उस पार से निकलती है वो पूर्ववर्ती नदियां हैं। यानी कि सिंधु नदी, सतलज नदी और ब्रह्मपुत्र नदी हिमालय की पूर्ववर्ती नदियां हैं, यानी भारत की पूर्ववर्ती नदियां हैं जो हिमालय के उस पार से निकलती है। तो पूर्ववर्ती नदी किसे कहते हैं? पूर्ववर्ती नदी उन नदियों को कहते हैं जो पर्वत के उस पार से निकलकर इस ओर आकर बहती है, पर्वतों को काटकर। ठीक है, चलिए यहाँ पर बात करेंगे ऑप्शन पे। सबसे पहले सिंधु, झेलम, सतलज। तो यहाँ पर सिंधु सतलज तो ठीक है, ये झेलम, ये झेलम की वजह से ये ऑप्शन नहीं होगा। सतलज ब्रह्मपुत्र तो सही है, यमुना की वजह से ये भी ऑप्शन नहीं होगा। अगला ब्रह्मपुत्र, सिंधु और सतलज, ये ऑप्शन सही है। इसके अलावा यहाँ पर देखिए इसमें भी झेलम यमुना लिखा हुआ है तो ये गलत है। तो इसका सही जवाब है option number C, Brahmaputra, Sindhu और सतलज। चलिए अब बात करते हैं अपने अगले प्रश्न की। अगला प्रश्न कह रहा है कि भारतीय मानसून के संदर्भ में नीचे दिए गए कथनों पर विचार करिए। पहला स्टेटमेंट क्या कह रहा है कि मानसूनी पवनें नियमित पवनें होती है। अब यहाँ पे नियमित पवनें क्या होती है, अब यहाँ पे नियमित पवनें क्या होती है वो देखिएगा। नियमित पवनों की बात करें तो याद रखिएगा इसी को बोलते हैं भूमंडलीय हवाएं, भूमंडलीय हवाएं या फिर इसी को कहते हैं प्राथमिक हवाएं, प्राथमिक हवाएं। तो हमारे पृथ्वी में तीन प्रकार की हवाएं होती हैं। सबसे पहला प्राथमिक हवाएं, इसके अलावा द्वितीयक हवाएं और एक हवाएं हैं तृतीयक हवाएं। तीन हवाएं पृथ्वी पे कार्य करती हैं। प्राथमिक हवाएं जिनको भूमंडलीय हवाएं कहते हैं, जिनको नियमित पवनें कहते हैं, जो प्रॉपर वे में चलती है। और प्राथमिक हवाओं में वो तीन हवाएं अभी डायरेक्टली बता दे रहा हूं, वो तीन हवाएं कौन सी है तो याद रखिएगा, ध्रुवीय हवाएं, इसके अलावा पछुआ हवाएं और तीसरा है आपका पूर्वा हवाएं। तो याद रखिएगा ध्रुवीय हवाएं, पछुआ हवाएं, पूर्वा हवाएं, इन पूर्वा हवाओं को व्यापारिक हवाएं भी कहते हैं, सन्मार्गी हवाएं कहते हैं, समझिएगा। तो ये तीन हवाएं जो है वो प्राथमिक हवा के अंतर्गत आती है। और द्वितीय हवा में याद रखिएगा मानसून, ये जो मानसून है जिससे जो भारत में दक्षिण पश्चिम मानसून से वर्षा होती है, जो मानसून है वो द्वितीय प्रकार की हवा यानी कि सेकेंडरी विंड है। तो ये कहना कि ये नियमित पवनें हैं ये गलत हो जाएगा। क्यों? क्योंकि ये नियमित यानी कि प्राथमिक हवाएं नहीं हैं, ये द्वितीयक हवाएं हैं। ये आपको पता होना चाहिए कि मानसून द्वितीयक प्रकार की हवा है। द्वितीयक प्रकार की हवाएं उन हवाओं को कहते हैं जिनका सोर्स और डेस्टिनेशन यानी निकलने की जगह और पहुंचने की जगह क्लियर नहीं होती। प्राथमिक हवाएं उन हवाओं को कहते हैं जिनके निकलने की यानी सोर्स और डेस्टिनेशन क्लियर होते हैं।
जो निकलती है अपने सोर्स से और डेस्टिनेशन में पहुँचती है। सोर्स से निकलेगी और डेस्टिनेशन में पहुंचेगी, वो प्राथमिक हवाएँ। जिनका सोर्स और डेस्टिनेशन क्लियर नहीं होता वो द्वितीयक हवाएँ। और तृतीयक हवाएँ किसी भी क्षेत्र विशेष की स्थानीय हवाएँ कहते हैं, स्थानीय हवाएँ होती है, यानी कि लोकल विंड कहते हैं इसको। जैसे भारत में गर्मी में चलने वाली लू और ठंडी में चलने वाली शीतलहर स्थानीय हवा है, यानी कि तृतीयक हवाएँ हैं। जो स्थानीय हवाएँ होंगी वही तृतीयक हवाएँ भी होंगी। तो पहला स्टेटमेंट गलत है। दूसरा स्टेटमेंट, भारत में वर्षा लाने वाला एकमात्र तंत्र अरब सागर से उठने वाली दक्षिण पश्चिम मानसूनी धारा है। तो यहाँ पर आप बात समझिएगा कि भारत में वर्षा लाने वाला, मतलब भारत में वर्षा होने वाले, जो भारत में वर्षा हो रही है उसका एकमात्र तंत्र। पहले तो एक बात समझ लो कि भारत में सिर्फ एक ही किसी वजह से वर्षा नहीं होती, वजह कई और है। साइक्लोन की वजह से भी भारत में वर्षा होती है, दक्षिण पश्चिम मानसून से भी वर्षा होती है, वेस्टर्न डिस्टर्बेंस से भी वर्षा होती है, संवहनी वर्षाएँ भी होती है, बहुत सारे ऐसे वजह हैं जिनसे भारत में वर्षा होती है। तो एकमात्र कोई ऐसा सिस्टम नहीं भारत में जिससे वर्षा हो, पहली बात। दूसरी बात, वो जो एकमात्र सिस्टम बोल रहा है वो तो गलत है, साथ ही साथ अरब सागर से उठने वाली दक्षिण पश्चिम मानसून ये भी गलत है। क्यों? क्योंकि दक्षिण पश्चिम मानसून अरब सागर से नहीं बल्कि हिंद महासागर से उठती है। दक्षिण पश्चिम मानसून की उत्पत्ति कहाँ से होती है तो बता दीजिएगा, हिंद महासागर से होती है, ठीक है, अरब सागर से नहीं। हाँ, अब वो बात अलग है, दक्षिण पश्चिम मानसूनी हवाएँ फिर दो भागों में बंटती है, एक कहलाती है अरब सागर की मानसूनी हवाएँ, एक कहलाती है बंगाल की खाड़ी की मानसूनी हवाएँ। तो ये दोनों ही मानसूनी हवाएँ कुछ और नहीं, दक्षिण पश्चिम मानसून की ही दो शाखाएँ बनेगी। तो बेसिकली अरब सागर नहीं, हिंद महासागर से दक्षिण पश्चिम मानसून की उत्पत्ति होती है, तो ये भी गलत है आपका। तीसरा कह रहा है कि भारतीय द्वीपों पर मानसून की सबसे पहली वर्षा होती है। तो अगर आपको भारत में होने वाली वर्षा, वो भी दक्षिण पश्चिम मानसून से होने वाली वर्षा का अगर थोड़ा भी ज्ञान होगा तो आपको पता होगा दक्षिण पश्चिम मानसून की सबसे पहली बारिश, सबसे पहली वर्षा जो है वो अंडमान एंड निकोबार, अंडमान और निकोबार में होती है। कब होती है? तो 15 मई को होती है। कितनी होती है? तो 250 सेंटीमीटर होती है। तो सबसे पहली बारिश आइलैंड में हो रही है, द्वीप में हो रही है, तथा मानसून की वापसी जिसको लौटता मानसून कहते हैं, तो सब सबसे पहले आएगा तो सबसे आखिरी में जाएगा, तो मानसून की वापसी भी सबसे बाद में होती है, तो ये भी आपका सही है। तो ये जो तीसरा स्टेटमेंट है ये सही है, यानी पूछ रहा है उपयुक्त में से कौन सा कथन सत्य है, तो पहला सत्य नहीं है, दूसरा नहीं है, तीसरा सत्य है, यानी कि केवल तीन, ये आपका सही जवाब होगा। चलिए अब बात करते हैं अपने अगले प्रश्न की। आइए, हमारा अगला प्रश्न कह रहा है कि भारत में पाई जाने वाली निम्नलिखित मृदाओं को उनके क्षेत्रीय विस्तार के अनुसार आरोही क्रम में व्यवस्थित करिए। अब यहाँ पे लोग समझते नहीं कि आरोही पूछ रहा है कि अवरोही पूछ रहा है।
अवरोही यानी कि घटते क्रम में, आरोही यानी कि बढ़ते क्रम में। एक अवरोही यानी डिसेंडिंग ऑर्डर, घटते क्रम में, आरोही यानी बढ़ते क्रम में यानी असेंडिंग ऑर्डर में। तो आरोही पूछ रहा है, आरोही यानी बढ़ते क्रम में, मतलब सबसे कम से लेकर सबसे ज्यादा में जाना है। सबसे कम भारत में देखिए जलोढ़, लेटराइट, लाल मिट्टी और काली मिट्टी, चार मिट्टी हमारे पास, उसमें सबसे कम में लेटराइट मिट्टी, उससे ज्यादा में काली मिट्टी, उससे ज्यादा में लाल पीली मिट्टी, उससे ज्यादा में जलोढ़ मिट्टी। जलोढ़ मिट्टी तिरालीस प्रतिशत पाई जाती है, लाल पीली मिट्टी 18.5 परसेंट एरिया में पाई जाती है, काली मिट्टी 15 प्रतिशत में पाई जाती है और लेटराइट मिट्टी, हालाँकि जनरली आंकड़े क्लियर नहीं है तो मान लीजिए कि 10 प्रतिशत एरिया में या उससे कम एरिया में पाई जाती है। तो बेसिकली यहाँ पर देखने को मिलेगा कि लेटराइट में पहले नंबर पे दो, फिर काली मिट्टी, उसके बाद तीसरे नंबर पे लाल मिट्टी और उसके बाद जलोढ़ मिट्टी। तो दो चार तीन एक, देखिए दो चार तीन एक, दो चार तीन एक, ऑप्शन नंबर ए इसका सही जवाब होगा। चलिए अब बात करते हैं अपने अगले प्रश्नों की। हमारा अगला प्रश्न क्या कह रहा है, निम्नलिखित में से कौन से भारतीय राज्य चीन की सीमा को स्पर्श करते हैं? बात अगर चीन की सीमा को स्पर्श करने की है तो इन राज्यों में कौन से राज्य चीन की सीमा को स्पर्श करते हैं? ठीक है, तो समझिएगा, अगर एक मैप थोड़ा सा बना लिया जाए तो इस वीडियो के लिए आसानी हो जाएगी। पीओके नहीं बना रहा हूं, ठीक है। तो यहां से आप देखिएगा, ये हो गया आपका अफगानिस्तान, पाकिस्तान, और ये हो गया आपका दूर से ये, तो ये हो गया आपका चाइना। तो चाइना की बात करें तो कौन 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 से राज्य और यूनियन टेरिटरी टच करती है? तो चार राज्य और एक यूनियन टेरिटरी, ये याद रखना। भारत के चार राज्य और एक यूनियन टेरिटरी चाइना के बॉर्डर को टच करते हैं। एक यूनियन टेरिटरी में लद्दाख। राज्यों की बात करें तो यहाँ पे चलिए, राज्यों की बात करें तो हिमाचल प्रदेश, एचपी, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, ये हो गया सिक्किम और ये हो गया अरुणाचल प्रदेश। ये वो चार राज्य हैं और लद्दाख को मिलाकर यूनियन टेरिटरी, ये जो एक यूनियन टेरिटरी है, ये चार राज्य और एक यूनियन टेरिटरी चाइना के साथ three four double eight, three four double eight kilometre लंबी अपनी क्या बनाती है, अंतरराष्ट्रीय सीमा बनाती है, इंटरनेशनल बॉर्डर बनाती है। यहाँ पर देखिए ऑप्शन में देखिएगा सिक्किम दिया हुआ है, हाँ ठीक है, हिमाचल प्रदेश भी है, उत्तराखंड भी दिया है, पश्चिम बंगाल, पश्चिम बंगाल जो है वो चाइना के साथ अपने बॉर्डर नहीं बनाता क्योंकि पश्चिम बंगाल आपका यहाँ पे पड़ जाता है, ठीक है, ये आपका एरिया पश्चिम बंगाल का है, ठीक है। चलिए, तो ये आपका एरिया पश्चिम बंगाल का है, तो ये आपका टच नहीं करता, ठीक है।
तो पश्चिम बंगाल नेपाल के साथ बॉर्डर बनाएगा, पश्चिम बंगाल भूटान के साथ अपना बॉर्डर बनाएगा, लेकिन चाइना के साथ अपना बॉर्डर नहीं बनाएगा। तो पश्चिम बंगाल छोड़ दिया जाए तो दो तीन चार, देखिए ऑप्शन में दो तीन चार, ऑप्शन नंबर डी सही जवाब होगा। ठीक है, तो इसके लिए आपको सारे देशों की जो पड़ोसी देश हैं वो भारत किन किन राज्यों के साथ अपने इंटरनेशनल बॉर्डर बनाते हैं उसके बारे में थोड़ा पढ़ना पड़ेगा। ठीक है, चलिए अब आगे बढ़ते हैं और अगले अगले प्रश्नों की बात करते हैं। अगला प्रश्न क्या रहा है कि निम्नलिखित खनिजों पर विचार करिए। खनिजे हैं manganese, nickel, chromite, dolomite, bauxite और मीका। पूछ रहे उपरोक्त खनिजों में कितने धात्विक हैं, जिसमें मेटल है, जो जो मेटेलिक है, जिसमें धातु होते हैं। खनिजों की बात करें तो खनिजों में दो प्रकार के खनिज होते हैं, एक होते हैं आपके धात्विक खनिज मेटेलिक मिनरल और एक होते हैं अधात्विक खनिज यानी नॉन मेटेलिक मिनरल। धात्विक खनिजों को भी दो भागों में बांटा जाता है, एक लौह युक्त धात्विक खनिज और एक होते हैं अलौह युक्त धात्विक खनिज। अधात्विक खनिज को भी दो भागों में बांटा जाता है, एक ईंधन युक्त धात्विक अधात्विक खनिज और एक हो गया आपका गैर ईंधन युक्त अधात्विक खनिज। जब धात्विक खनिज की बात कर रहे हैं तो याद रखिएगा चाहे वो लौह युक्त हो या अलौह युक्त हो, उसे कोई फर्क नहीं पड़ता। यहां पर देखिए मीका जो है यानी कि अभ्रक, ये आपका अधात्विक खनिज है, ये मेटल नहीं है। डोलोमाइट ये भी आपका मेटल नहीं है, जबकि मैग्नीज, निकल, क्रोमियम, बॉक्साइट ये आपका धात्विक खनिज में आता है, मेटेलिक मिनरल में आता है। तो यानी कि दो हटा दिया जाए तो केवल चार, केवल चार आपके धात्विक खनिज होंगे। ठीक है, चलिए अब बात करते हैं अगले प्रश्न की। अगला प्रश्न क्या कह रहा है देखिए, यदि कोई समुद्री जहाज पश्चिमी तट में कांडला बंदरगाह से यात्रा शुरू करता है तो पूर्वी तट पर कलकत्ता पहुंचने तक वह कितने बंदरगाहों से होकर, किन किन बंदरगाहों से होकर गुजरेगा? प्रश्न हो सकता था तो कितने बंदरगाहों से होकर गुजरेगा, कितने अंतरराष्ट्रीय बंदरगाहों से होकर गुजरेगा, उसमें भी पोर्ट ब्लेयर को छोड़ दिया जाए। पोर्ट ब्लेयर अंडमान निकोबार में स्थित एक अंतरराष्ट्रीय बंदरगाह है, ठीक है, उसको छोड़ दिया जाए। तो अगर तटों की बात करें तो बेसिकली बंदरगाह जो है, बंदरगाह को दो भागों में बांटा जाता है, एक इंटरनेशनल पोर्ट यानी अंतरराष्ट्रीय बंदरगाह और एक डोमेस्टिक पोर्ट यानी कि घरेलू बंदरगाह। घरेलू बंदरगाह की संख्या 200 200 से ज्यादा है, लेकिन अंतरराष्ट्रीय बंदरगाह की बात करें तो ये तेरह है, जिनमें से एक पोर्ट ब्लेयर को अलग कर दिया जाए तो तटों पे देखा जाए तो छह अंतरराष्ट्रीय बंदरगाह पूर्वी तट पे है और छह अंतरराष्ट्रीय बंदरगाह पश्चिमी तट पे है।
अगर कोई ये बोले कि पूर्वी तट पे ज़्यादा अंतरराष्ट्रीय बंदरगाह है या पश्चिमी तट पे ज़्यादा अंतरराष्ट्रीय बंदरगाह है तो ये गलत होगा। दोनों ही तटों पे बराबर बराबर अंतरराष्ट्रीय बंदरगाह है और सबसे ज़्यादा अंतरराष्ट्रीय बंदरगाह कहाँ पर है तो बता दीजिएगा तमिलनाडु में। कितने? तीन। एकमात्र राज्य जहाँ पर तीन अंतरराष्ट्रीय बंदरगाह है वो है आपका तमिलनाडु। कौन कौन से हैं? तो याद रखिएगा तूतीकोरिन, चेन्नई और एन्नोर। तूतीकोरिन, चेन्नई और एन्नोर। खैर उसको छोड़िए। सवाल बात यह है कि कांडला बंदरगाह की बात कर रहे हैं तो कांडला बंदरगाह कच्छ की खाड़ी पर स्थित एक ज्वारी बंदरगाह जिसे दीनदयाल उपाध्याय अंतरराष्ट्रीय पोर्ट भी कहते हैं, ठीक है। तो ये हो गया गुजरात का कांडला। फिर महाराष्ट्र में आएँगे तो महाराष्ट्र में मुंबई और नावा शेवा। गोवा में आएँगे तो मोरमू गोवा, कर्नाटक में आएँगे तो न्यू मंगलोर, केरल में आएँगे तो कोच्चि। तमिलनाडु में ये हो गया आपका राम सेतु, राम सेतु के नीचे तूतीकोरिन यानी मन्नार की खाड़ी में तूतीकोरिन और पाक की खाड़ी में चेन्नई और एन्नोर। वहीं पर और ऊपर आएँगे तो आंध्र प्रदेश में विशाखापट्टनम, उड़ीसा में पाराद्वीप और पश्चिम बंगाल में कलकत्ता हल्दिया। कलकत्ता हल्दिया अंतरराष्ट्रीय बंदरगाह। सब कुछ को लिखूँगा तो वीडियो बड़ा हो जाएगा, इसलिए जो काम का है वो बता रहा हूँ। याद रखिएगा, ये मैं लिख दे रहा हूँ क्या, कांडला। कांडला से अगर आपको बोल रहा है जाने के लिए और कहां बोल रहा है कलकत्ता में पहुँचना है तो कलकत्ता में पहुँचने के लिए याद रखिएगा ये हो गई आपकी हुगली नदी। हुगली नदी पर कलकत्ता अंतरराष्ट्रीय बंदरगाह, कलकत्ता बंदरगाह जो है वो हुगली नदी पर है और हल्दिया जो है वो तट पर है। तो नदी से, नदी से जोड़ा गया है कलकत्ता को हल्दिया से। ये दूसरा सबसे बड़ा कृत्रिम अंतरराष्ट्रीय बंदरगाह है कलकत्ता हल्दिया अंतरराष्ट्रीय बंदरगाह। पूछ रहा है कहां कौन कौन से गुजरेगा, तो सबसे पहले आएगा मुंबई, मुंबई इंटरनेशनल पोर्ट पहले, फिर केरल का कोच्चि, कोच्चि लिखा हुआ है कोच्चि। तमिलनाडु में ये हो गया आपका तूतीकोरिन और ये हो गया एन्नोर, फिर हो गया उड़ीसा में पाराद्वीप। तो बताना ये था कि यही क्रम है। अगर, अगर कांडला से आओगे तो मुंबई, कोच्चि, तूतीकोरिन, एन्नोर और पाराद्वीप के बाद आप पहुंचोगे कहां, कलकत्ता। दूसरा स्टेटमेंट क्या बोल रहा है, मुंबई के बाद तूतीकोरिन, मुंबई के बाद तूतीकोरिन, फिर एन्नोर, और एन्नोर के नीचे यह है आपका चेन्नई। तो एन्नोर से पहले चेन्नई है, तो एन्नोर से पहले चेन्नई है, ये गड़बड़ हो जाएगा। एन्नोर के पहले चेन्नई है, एन्नोर के बाद लिखा हुआ है। फिर मुंबई के बाद गोवा का मोरमुगांव, गोवा का मोरमुगांव, फिर आएगा कोच्चि, फिर एन्नोर, फिर चेन्नई, एन्नोर चेन्नई, एन्नोर के बाद चेन्नई लिखा, ये भी गलत हो रहा है। चेन्नई, चेन्नई पहले दे दिया, चेन्नई फिर विशाखापट्टनम। ये देखिए आंध्र प्रदेश में ये हो गया आपका विशाखापट्टनम, पूरा ही लिखना पड़ गया, पहले ही लिख दिए होते तो भी अच्छा था। विशाखापट्टनम के बाद हल्दिया, हल्दिया आ गया, हल्दिया के बाद पारादीप लिखा हुआ है, गलत हो गया, हल्दिया से पहले पारादीप है, ये गड़बड़ हो गया। सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए। अजीब है, थोड़ा सा टिपिकल है, लेकिन समझोगे तो आपके लिए आसान हो जाएगा। चलिए अब बात करते हैं अगले प्रश्न की। अगला प्रश्न फैक्चुअल क्वेश्चन है जो पूछ रहा है तेमी चाय बागान किस राज्य में स्थित है? तेमी चाय बागान किस राज्य में स्थित है? तो सिक्किम। सिक्किम का दक्षिणी हिस्सा जो दक्षिणी सिक्किम कहलाएगा उसमें पड़ता है तेमी चाय बागान। और भी, और भी कई सारे चाय बागान हैं। ऐसे ही चाय बागानों के प्रश्नों को अगर तैयार करें तो इसकी एक लिस्ट बना सकते हैं जिनमें आपको पता चल जाए कि कौन से चाय बागान जो है किस किस राज्य में है, आप पढ़ सकते हैं इसको, ठीक है। तो इसका सही जवाब होगा option number B Sikkim. Factual चीजों में बताने लायक ज्यादा कुछ होता नहीं है, इसलिए सिर्फ याद रखें। भारत में अधिकतर वर्षा पर्वतकृत वर्षा होती है। पर्वतकृत वर्षा का अर्थ क्या होता है? याद रखेगा, हमारे भारत में बहुत सारी पर्वतें हैं। जब बादलें आती है या मानसूनी हवाएं आती है तो पर्वतों से टकराकर ऊपर की ओर जाती है, और जैसे वो ऊपर की ओर जाती है टेम्परेचर कम होने की वजह से क्या होती है, वो सापेक्षिक आर्द्रता क्या हो जाती है, उसकी बढ़ जाती है, और सापेक्षिक आर्द्रता के बढ़ने की वजह से हवाएं क्या करवा रही है, वर्षा करवाती है। तो जब मानसूनी हवाएं पर्वतों से टकराती हैं और ऊपर जाती हैं तो सैचुरेशन बढ़ जाता है, सापेक्षिक आर्द्रता बढ़ जाती है, और उसके बाद वो क्या करवाती है, वर्षा करवाती है, अति तीव्र गति से वर्षा करवाती है। मतलब ऐसी वर्षाएं मूसलाधार होगी, मूसलाधार होगी, यानी पर्वतों के एक तरफ वर्षा ज्यादा होती है और दूसरी तरफ जो होता है वो बनता है क्या, वृष्टि छाया प्रदेश। इसको पूरा समझाने का फिलहाल अभी इसमें समय नहीं रहेगा, तो दूसरी तरफ वृष्टि छाया प्रदेश बन जाएगा, ठीक है। मानसून जरूर अच्छे से तैयार करिएगा, ये बेसिकली ज्यादा एक समझ है, मानसून कोई कंसेप्ट नहीं है, ये एक समझ है। अगर आप समझेंगे तो क्वेश्चंस भले ही कैसे भी आए, लेकिन इसको समझिएगा जरूर, क्योंकि जलवायु भूगोल में मानसून जो है, जो जलवायु वाला सेक्शन है, वो बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग है और बहुत ही ज्यादा कंसेप्चुअल है, जरूर समझिएगा, अच्छा रहेगा आपके लिए। पहला स्टेटमेंट, नम अब पूछ रहा है इसमें नम वायु के परिपूर्ण होने पर वर्षा होना, ठीक है, ये आपका पर्वतीय पर्वतीकृत वर्षा के अंतर्गत नहीं आएगा। जब वायु राशि को आंधी द्वारा विशाल पर्वतों की ओर धकेला जाता है जिसके फलस्वरूप वर्षा होती है। याद रखिएगा, अगर ये हवाएं चल रही है तो आंधी द्वारा विशाल पर्वतों की ओर धकेला जाता है जिसके फलस्वरूप वर्षा होती है। तीसरा, पर्वतों की केवल एक ओर होने वाली वर्षा, और डी है छाया क्षेत्र में कम वर्षा।
तो लगता तो सब एक जैसे मिलता जुलता है कि छाया क्षेत्र यानी वृष्टि छाया प्रदेश में वर्षा कम होना या नहीं होना, पर्वत की केवल एक और वर्षा होना, ठीक एक और वर्षा भी हो रही है, नम वायु के परिपूर्ण होने पर वर्षा होना वो भी, लेकिन यहाँ पर बात हो रही है पर्वतकृत वर्षा कब होती है, जब वायु राशि को आंधी द्वारा विशाल पर्वतों की ओर धकेला जाता है जिसके फलस्वरूप वर्षा होती है, ठीक है। ये इसके सही जवाब के रूप में लिया जाएगा, बी इसका सही जवाब होगा, तो बी इसका सही जवाब है, बाकी सही जवाब के अंतर्गत मैच नहीं कर रहे हैं, ठीक है। चलिए तो ये बी लेंगे इसका जवाब। और आगे अगले प्रश्न की बात करेंगे तो अगला प्रश्न क्या कह रहा है, निम्नलिखित में से किस राज्य में शत्रुंजय पहाड़ी स्थित है? शत्रुंजय पहाड़ी, अब देखिए पहाड़ी को पूछ रहा है, पता होगा तो ठीक, नहीं पता होगा तो आप नहीं बना पाएंगे। गुजरात में बहुत सारी पहाड़ियां हैं, बहुत सारी पहाड़ियां हैं हमारे भारत में, छोटी इधर उधर अलग अलग नामों से जानी जाती है। थोड़ा सा टिपिकल होगा, लेकिन अगर आप पढ़े होंगे तो आपको पता होगा ये गुजरात में है, ठीक है। चलिए फैक्चुअल में मैंने पहले ही कहा है कि ज्यादा बातें नहीं हो सकती, बस है उसको पढ़ लीजिएगा। अगला, निम्नलिखित में से कौन से भारत के तेल क्षेत्र का मिलान सही है? पहला, असम में, असम में माकूम, डिगबोई, हुगरीजन, मोरान, सुरमा घाटी क्षेत्र, ये सब आपके तेल क्षेत्र हैं। तो हुगरीजन, मोरान, सुर, जो तेल क्षेत्र है वो असम में है, ये याद रखिएगा। गुजरात में देखा जाए तो लुनेस, कलोल, सानंद, ठीक है, ये सब तेल क्षेत्र है गुजरात के, ये भी सही है। पश्चिम तट के अपतटीय क्षेत्र में, अपतटीय मतलब याद रखिएगा तट के अंदर के क्षेत्र को बोलते हैं अभितटीय क्षेत्र, और वहीं तट के बाहर वाले क्षेत्र को बोला जाता है अपतटीय क्षेत्र। बात हो रही है पश्चिम अपतटीय क्षेत्र की और पूर्वी अपतटीय क्षेत्र। और वैसे भी आप जानते हैं कि अगर पेट्रोलियम की बात करें तो पेट्रोलियम और साथ ही साथ नेचुरल गैस दोनों ही कहां पाए जाते हैं? मुख्य रूप से अपतटीय क्षेत्र में पाए जाते हैं। क्यों? क्योंकि समुद्र की परतदार चट्टानों में जीवाश्म की उपस्थिति की वजह से क्या बनता है? पेट्रोलियम और नेचुरल गैस। तो पश्चिम तट के अपतटीय तेल क्षेत्र में बसीन, बसीन लिखा हुआ है, आलिया बेट, खदिया बेट, ये सब पश्चिमी तट में स्थित, मुंबई हाई, ये सब पश्चिमी तट में स्थित तेल क्षेत्र है। लेकिन पूर्वी तट के अपतटीय क्षेत्र की बात करें तो रावा अपतटीय तेल क्षेत्र जो है वो पूर्वी तट का अपतटीय तेल क्षेत्र है जो सबसे नवीनतम है। इसमें ओलकड या असजोल, ये आपके जब आप गलत हो जाएंगे तो ये नहीं है पूर्वी तट पर स्थित अपतटीय तेल क्षेत्रों में, तो ये गलत हो जाएगा। यानी कि अगर पूछ रहे हैं नीचे दिए गए विकल्पों में से सही उत्तर का चयन करिए तो सही उत्तर है पहला, दूसरा और चौथा। पहला, दूसरा, चौथा, यानी ऑप्शन नंबर बी आपका सही जवाब होगा।
जो तीसरा स्टेटमेंट है वो गलत है। ठीक है, चलिए, ये हो गया। उसके बाद अगले प्रश्न की बात करते हैं। तो अगला प्रश्न क्या है कि पृथ्वी का कोर मुख्य रूप से खालिस्तान से बना है, किससे बना हुआ है? तो आप समझिएगा कि वैज्ञानिकों ने पृथ्वी को वैसे कितने भागों में बांटा है? तो तीन। जहाँ सबसे बाहरी भाग को कहते हैं क्रस्ट यानी भूपर्पटी, उसके अंदर वाले भाग को बोलते हैं मेंटल यानी कि प्रवार, और सबसे अंदर वाले भाग को बोलते हैं क्रोर यानी कि क्रोड। वैज्ञानिकों ने बताया कि सियाल किन दो तत्वों से मिलकर बनी है, तो याद रखिएगा सिया क्रस्ट जो है वो किन दो तत्वों से मिलकर बनी है, तो बोलते हैं सियाल यानी सिलिका और एल्यूमिनियम। मेंटल के लिए उन्होंने बताया किसका नाम लिया, तो बोले सीमा। ये सिलिका और मैग्नीशियम से मिलकर बनी है। और कोल किससे मिलकर बना है, तो इसको बोलते हैं नीफे यानी निकल और फेरस। तो निकल और फेरस से मिलकर बना हुआ है कोर। सबसे भारी तत्व होने की वजह से ये पूरा का पूरा लोहा कोर में आकर जमा हो गया। ठीक, किसकी वजह से? तो पृथ्वी के ग्रेविटेशनल फोर्स की वजह से जो इसके कोर में मौजूद है। कोर में स्थित पृथ्वी का ग्रेविटेशनल फोर्स सारे भारी धातुओं को अपनी ओर क्या किया, खींच लिया। याद रखिएगा पृथ्वी के कोर में मुख्य रूप से अगर ये कोर के अलावा मेंटल में पूछता या क्रस्ट में पूछता तो भी आप जवाब दे देते हैं सियाल, सीमा और नीफे। याद रखिएगा नीफे में निकिल और लोहा ऑप्शन में देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। निकल तांबा नहीं, निकल एल्यूमिना नहीं, निकल मैग्नीशियम नहीं, निकल लोहा। ऑप्शन नंबर सी इसका सही जवाब है। ठीक है, चलिए अब बात करते हैं अगले प्रश्न की। अगला प्रश्न है सोमशीला बाँध किस राज्य में स्थित है? यह भी एक फैक्चुअल क्वेश्चन है। बांधों की लिस्ट बना लीजिएगा भैया, राज्यवार कितने बाँध है, कौन कौन से बाँध है, किस नदी पर बनाया गया बाँध है। ठीक है, याद कर लेंगे तो आपके लिए अच्छा होगा। इसका सही जवाब होगा option number C Andhra Pradesh. ठीक, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला आइए, माही नदी किसमें जाकर मिलती है? याद रखिएगा कच्छ की खाड़ी लिखा हुआ है, कच्छ का रन लिखा हुआ है, खम खंभात की खाड़ी है और मन्नार की खाड़ी। तो यहाँ पर अब जब खंभात की खाड़ी अपवाह तंत्र की बात की जाती है तो खंभात की खाड़ी अपवाह तंत्र में चार नदियाँ आती हैं। उन चार नदियों में एक नदी नर्मदा है, उसके बाद अगली नदी ताप्ती है, उसके बाद अगली, उसके बाद की नदी माही है और एक नदी का नाम लिख लीजिएगा साबरमती। लंबाई की बात करें, नर्मदा नदी तेरह बारह किलोमीटर, ताप्ती नदी 724 किलोमीटर, माही नदी पाँच सौ तिरासी किलोमीटर और साबरमती नदी 320 किलोमीटर।
ये चारों नदियाँ जो है वो खंभात की खाड़ी, याद रखिएगा, खंभात की खाड़ी। यहाँ पे खाड़ी किसको बोल रहे हैं? खाड़ी उसे कहा जाता है जो तीन ओर से, जो तीन ओर से स्थल से घिरा हो और एक ओर से जल से घिरा हो। आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर कि ये देखिए, एक, दो, तीन, तीन ओर स्थल से और एक ओर जल से घिरा हुआ है। ये खंभात की खाड़ी है। ये तीन ओर स्थल से एक और जल, इसको बोलते हैं कच्छ की खाड़ी। तो कच्छ की खाड़ी नहीं, कच्छ का रन नहीं, मन्नार की खाड़ी नहीं, खंभात की खाड़ी में नर्मदा, ताप्ती, माही और साबरमती नदी सब के सब खंभात की खाड़ी में समुद्र में मिलती है। क्या बनाते हुए मिलती है तो बता दीजिएगा, ऐशूरी यानी कि ज्वार नद मुख, ज्वार नद मुख बनाते हुए मिलती है। सब क्या है, सब हम बाद में बात करेंगे, तो याद रखिएगा इसका सही जवाब है खंभात की खाड़ी। चलिए अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है। देखिए यहाँ पर कई बार गलत सही को लेकर दिक्कत हो जाती है, ध्यान से देखिएगा कि पूछ रहा है गलत है। पहला, पश्चिमी तटीय मैदान पूर्वी तटीय से संकरे है। बिल्कुल, पश्चिम तटीय मैदान पूर्वी तटीय मैदान की तुलना में सकरे है, जबकि पूर्वी तटीय मैदान की चौड़ाई ज्यादा है। पहला सही है। दूसरा, कच्छ प्रायद्वीप तृतीय श्रेणी की चट्टानों से बनी है। देखिए तृतीय श्रेणी की चट्टानों से, जब हम चट्टानों की बात करते हैं तो भारत की चट्टानों को चार भागों में बांटा गया है। पहला है प्राथमिक चट्टान, इसके लिए पूरी भूगर्भिक संरचना पढ़नी पड़ेगी तब जाके इनका बेसिक कंसेप्ट क्लियर होगा। पहला है प्राथमिक चट्टान, उसके बाद अगला याद रखिएगा द्वितीयक चट्टान, फिर बताइएगा तृतीयक चट्टान और फिर बोलिएगा चतुर्थी चट्टान। भारत में चार प्रकार की चट्टान है। ये जो प्रायद्वीपीय पठार जो है, प्रायद्वीपीय पठार जो सबसे पहली चट्टान थी जिसमें आर्कियन चट्टान आती है, उसे बोलते हैं प्राथमिक चट्टान। यानी कि जब पृथ्वी एक गर्म आग का गोला था और धीरे धीरे ठंडा हुआ तो पृथ्वी के बाहर एक मोटी परत जम गई जिसको बोलते हैं क्रस्ट, और यही क्रस्ट आपकी सबसे पहली चट्टान है। क्यों? क्योंकि ये आर्कियन समय में बनी, इसलिए इसको आर्कियन चट्टान बोलते हैं। और इसी क्रस्ट का एक टुकड़ा हमारे भारत का दक्षिण भारत है, जो क्रस्ट का एक टुकड़ा है जिसे हम इंडियन प्लेट कहते हैं। इसके बाद आर्कियन चट्टान के अपरदन और निक्षेपण से कई चट्टानें बनेगी, जैसे कि धारवाड़, कड़प्पा, विंध्यन, गोंडवाना और दक्कन। ये जो पाँच चट्टानें बन रही है वो आर्कियन के अपरदन निक्षेपण से बनेगी, जो द्वितीय चट्टान के अंतर्गत आएगी। तृतीय चट्टान जब इंडियन प्लेट जाकर यूरेशियन प्लेट से टकराएगी, तो बनेगा हिमालय। जगह नहीं इधर, मैं इधर बता दे रहा हूं, हिमालय बनेगा तो हिमालय के निर्माण के दौरान की सभी चट्टानें तृतीयक चट्टान होती हैं। हिमालय के निर्माण के बनने में, हिमालय का जब निर्माण हो रहा था तो उसके दौरान जो कुछ भी बना वो सब का सब तृतीयक चट्टान है। हिमालय में ग्रेट हिमालय, मिड हिमालय, शिवालिक हिमालय बना, काराकोरम लद्दाख जास्कर बना, हिंदू कुश की पहाड़ी सुलेमान पर्वत बने, नॉर्थ ईस्ट की पहाड़ी बनी अंडमान निकोबार बने, और यहां तक कि कच्छ प्रायद्वीप, ये देखिए ये ये हो गया आपका काठियावाड़ प्रायद्वीप। प्रायद्वीप वो जो तीन ओर से जल से और एक ओर स्थल से घिरे हो, और दूसरा इसको बोलते हैं कच्छ प्रायद्वीप, ये भी तीन ओर से स्थल जल से और एक ओर स्थल से घिरे हुए हैं, तो ये कच्छ प्रायद्वीप और ये काठियावाड़ प्रायद्वीप। तो कच्छ प्रायद्वीप जो है वो हिमालय के निर्माण के दौरान बनी, इसलिए ये तृतीयक चट्टानों के अंतर्गत आती है। और चतुर्थी चट्टान की बात करें तो भारत में जितनी भी मैदानी संरचना है, मैदानी संरचना है उसे चतुर्थी चट्टान के अंतर्गत लेते हैं। जैसे मध्यवर्ती मैदान एक चतुर्थी चट्टान है, जैसे तटीय मैदान एक चतुर्थी चट्टान है, जैसे थार का मरुस्थल एक चतुर्थी चट्टान है, जैसे डेल्टाई क्षेत्र एक चतुर्थी चट्टान है। तो जहां जहां मैदान दिखेंगे वो सब का सब चतुर्थी चट्टान होगा। इसके अलावा जो अलग से बना वो तृतीयक चट्टान, जो अपर्दन निक्षेपण से बना वो द्वितीयक चट्टान, और जो सबसे पहली चट्टान थी वो प्राथमिक चट्टान यानी कि आर्कियन। समझ में आ रहा है? तो ये सही है, दूसरा भी सही है। तीसरा, नीलगिरी में पश्चिमी घाट, पूर्वी घाट और दक्षिणी घाट का मेल होता है। ये दक्षिणी घाट जबरदस्ती जोड़ा हुआ है, तो नीलगिरी में पश्चिमी घाट और पूर्वी घाट के मिलने से, तो पूर्वी घाट और पश्चिमी घाट के मिलने से कौन सी पहाड़ी बनी? पश्चिमी घाट पूर्वी घाट के मिलने से कौन सी पहाड़ी बनती है? तो नीलगिरी की पहाड़ी बनती है। चलिए अब देखते हैं यहाँ पे कि अब ऑप्शन नंबर डी क्या क्या है, उपयोग सभी सही हैं। तो यहाँ पर देखने से क्या समझ में आ रहा है कि पहला भी सही है, दूसरा भी सही है और तीसरा भी सही है, तो उपरोक्त सभी सही है। तो यहाँ पर देखिए क्वेश्चन में गलत पूछ रहा है, तो ये थोड़ा सा यहाँ पे प्रिंटिंग मिस्टेक है। कौन, कौन सा कथन सही है, ठीक है, सॉरी यहाँ पे गलत गलती से लिखा गया है। पूछ रहा है कौन सा स्टेटमेंट सही है, तो पहला सही है, दूसरा सही है, तीसरा सही है, उपरोक्त सभी सही है। ऑप्शन नंबर डी सही जवाब होगा। चलिए उसके बाद बात करते हैं अगले प्रश्न की। हमारा अगला प्रश्न क्या कह रहा है, तुंगभद्रा बहुउद्देशीय परियोजना किन दो राज्यों के बीच स्थित है? देखिए तुंगभद्रा परियोजना, तुंगभद्रा बहुउद्देशीय परियोजना किन दो राज्यों के बीच स्थित है? तुंगभद्रा नदी निकलती है कर्नाटक। देखिए तुंगभद्रा नदी की बात करें तो पश्चिमी घाट में तुंग नदी और भद्रा नदी अलग अलग सोर्सेज से निकलती है। जहां तुंग नदी निकलती है कर्नाटक के गंगामूला की पहाड़ी से, गंगामूला की पहाड़ी से तुंग नदी, और वहीं पर भद्रा नदी की बात करें तो कर्नाटक के काहूर नामक स्थान से, काहूर नामक जगह से भद्रा नदी निकलती है और ये दोनों नदी मिलकर संयुक्त रूप से तुंगभद्रा के नाम से बहते हुए आंध्र प्रदेश में जाकर, आंध्र प्रदेश में जाकर किसमें मिल जाती है?
कृष्णा में जाकर क्या हो जाती है, मिल जाती है। तो बेसिकली कृष्णा की दाईं ओर से आने वाली तुंगभद्रा जो सहायक नदी है, वो तुंगभद्रा बहुउद्देशीय परियोजना जो है वो कर्नाटक और आंध्र प्रदेश, कर्नाटक से निकलती है और आंध्र प्रदेश में कृष्णा मिल जाती है। तो कर्नाटक और आंध्र प्रदेश की ये बहुउद्देशीय परियोजना, कर्नाटक और आंध्र प्रदेश की ये बहुउद्देशीय परियोजना है, ठीक है। कर्नाटक महाराष्ट्र नहीं, कर्नाटक गोवा नहीं, कर्नाटक महाराष्ट्र और आंध्र प्रदेश। कई बार परियोजनाएँ क्या होती है कि दो राज्य में होते हैं लेकिन तीसरे राज्य भी इसमें शामिल होती है, जबकि यहाँ ऐसा नहीं है। तो सिर्फ ऑप्शन नंबर ए इसका सही जवाब होगा, ठीक है। चलिए अब बात करते हैं अपने अगले प्रश्न की। हमारा अगला प्रश्न है दर्रों पर बेस्ड है ये। सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए और नीचे दिए गए कूट का सही उत्तर दीजिए, ठीक है। चलिए एक तरफ दर्रा लिखा हुआ है, एक तरफ दर्रा लिखा हुआ है और एक तरफ राज्य लिखे हुए हैं। चलिए तो यहाँ पर सबसे पहले देखिएगा बुमला, तो बुमला कहाँ पर है? बुमला या बोमडीला कहाँ पर है? तो अरुणाचल प्रदेश में है बोमडीला। इसके अलावा दीफू, ठीक है, यांग्याप, ये सब आपके अरुणाचल प्रदेश में स्थित दर्रे हैं। झेलेपला की बात करें तो नाथुला और झेलेपला ये आपके सिक्किम में है। इसके अलावा मुलिंगला दर्रे की बात करें तो मुलिंगला दर्रा जो है वो आपका उत्तराखंड में है। उत्तराखंड में इसके अलावा नीतिला दर्रा भी है, लिपू लेक भी है, माना दर्रा भी है, ठीक है। शिपकिला दर्रे की बात करें तो हिमाचल प्रदेश में कौन सा दर्रा आपका? शिपकिला दर्रा। शिपकिला दर्रे से सतलज नदी हमारे भारत में क्या करती है? एंटर करती है, हिमाचल प्रदेश के बॉर्डर पे है ये दर्रा। यानी कि अगर ऑप्शंस मिलाएँ तो पहला, तीसरा, चौथा, दूसरा, पहला, तीसरा, चौथा, दूसरा, तो ऑप्शन नंबर बी इसका क्या हो जाएगा? सही जवाब हो जाएगा पहला, तीसरा, चौथा, दूसरा, ठीक है। चलिए तो आपको एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से दर्रे भी बहुत याद करने पड़ेंगे हर राज्यों के। यहाँ पे देखिएगा हर राज्यों में कौन-कौन से दर्रे हैं वो आपको पढ़ने पड़ेंगे, सुमेलित करने दे देगा तो आपको फिर दिक्कत हो जाएगी, ठीक है। तो दर्रे जरूर याद करके जाए, दर्रों से प्रश्न बनते हैं और अच्छे प्रश्न बनते हैं। अब अगला प्रश्न, अब अगले प्रश्न की बात करें, दिया हुआ है निम्नलिखित युग्मों पर विचार करिए। एक तरफ दे दिया आर्द्र भूमि यानी कि वेटलैंड और एक तरफ दिया हुआ है नदियों का संगम। यहाँ पर देखिएगा कि हरिके आर्द्र भूमि, हरिके की बात करें तो आर्द्र भूमि जैसे हरिके बैराज जो है, हरिके बैराज से, हरिके बैराज कौन सी दो नदियों का संगम होता है? तो व्यास और सतलज नदी के संगम पर हरिके आर्द्र भूमि है जहाँ से इंदिरा गांधी नहर निकलती है। यही हरिके है जहाँ से इंदिरा गांधी नहर निकलती है। ये इंदिरा गांधी नहर भारत की सबसे लंबी नहर है जिसकी लंबाई 649 किलोमीटर है। उसके बाद केवलादेव धाना राष्ट्रीय उद्यान जो राजस्थान में है लेकिन बनास और चंबल नदी के संगम पर नहीं है। उसके बाद कोलेरू झील की बात करें, कोलेरू झील मूसी और कृष्णा नदी के संगम पर दिया हुआ है, ये भी गलत है। ये कोलेरू झील जो है ये गोदावरी नदी, और ये हो गई आपकी कृष्णा नदी के डेल्टा क्षेत्र के बीच में पड़ता है। यानी कि ये कृष्णा और गोदावरी नदी के संगम पर, अच्छा संगम नहीं बोलना चाहिए, दोनों नदी का संगम कहीं नहीं होता, गोदावरी कृष्णा नदी कहीं नहीं मिलती, इनके डेल्टा जो है वो आपस में क्या होते हैं, मिलते हैं। उसी जगह पर कृष्णा और गोदावरी नदी के डेल्टाई क्षेत्र में ये कोलेरू झील स्थित है। तो ये आपका मूसी गलत है और ये जो संगम शब्द है ये भी गलत है। यानी कि सही में सिर्फ एक ही सही हो रहा है, हरिके आर्द्र भूमि जो व्यास और सतलज नदी के संगम पर है। यानी कि पूछ रहा है उपयुक्त में से कौन सा युग्म सही सुमेलित है, तो ऑप्शन नंबर एक ए, यानी केवल एक ही सही है, दूसरा और तीसरा गलत है। ठीक, चलिए अब अगले प्रश्न की बात करते हैं। अब अगले प्रश्न में क्या लिखा हुआ है देखिए, निम्नलिखित कथनों पर विचार करिए। भा, कपास, भारत कपास के पौधे का आदि निवास है। अगर मैं ये कहूँ कि कपास की खेती भारत से शुरू हुई तो भी सही है। आदि निवास मतलब सबसे पुरानी ये कपास, बहुत लंबे समय से कपास का उत्पादन हो रहा है और कपास का उत्पादन भारत में होता है। ठीक है, तो शुरुआत भारत से हुई है, तो ये आपका सही जवाब हो गया। ठीक है, पहला स्टेटमेंट सही है। दूसरा बोल रहा है विश्व में भारत पहला देश है जहाँ कपास की संकर किस्म विकसित हुई जिसके परिणाम स्वरूप वर्धित यानी कि अत्यधिक उत्पादन हुआ, ये भी सही है। आ, कपास के उत्पादन में आ, अमेरिका पहले स्थान पे, चीन दूसरे स्थान पे और भारत तीसरे स्थान पे है। ठीक है, इसके अलावा इसके अलावा ये दूसरा स्टेटमेंट भी आपका सही है, विश्व में भारत पहला देश है जहाँ कपास की हाइब्रिड किस्म की आ, को विकसित किया गया जिसके परिणाम स्वरूप वर्धित उत्पादन होता है। ठीक है, पूछ रहे इनमें से कौन सा कथन सही है, तो पहला भी सही है, कपास की शुरुआत भारत भारत से हुई, और दूसरा स्टेटमेंट भी सही है, यानी कि दोनों सही है। ऑप्शन नंबर सी दो, दोनों, पहला और दूसरा दोनों सही है। ठीक है, तो ये इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी। अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न कह रहा है कि अत्यधिक वनोन्मूलन यानी पेड़ों को अत्यधिक काटना, काटने का सबसे अधिक खतरनाक प्रभाव क्या हो सकता है। जब आप पेड़ों काटोगे तो इनमें से क्या-क्या ये सभी होते हैं, लेकिन सबसे ज्यादा खतरनाक प्रभाव क्या होता है उस पर बात करेंगे। वन वन संपत्ति की क्षति वो भी होती है, अनेक मूल्यवान पादपों की क्षति ये भी होती है, साल सागौन जैसे पेड़ जो है वो खत्म हो जाते हैं, जंगली जानवरों के निवास स्थान, निवास स्थलों का नाश और मृदा अपरदन। देखिए सब कुछ हो रही है, मृदा अपरदन भी खुद में एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग वजह है, लेकिन ज्यादातर प्रॉब्लम क्या होती है कि एक जंगल में, एक जंगल में बहुत सारे जंगली जीव होते हैं, यानी कि जानवर होते हैं, जब पेड़ों काट दिया जाता है तो वो पूरे के पूरे <coughs> उनका वो उनके निवास स्थानों का निवास स्थलों का जो नाश हो जाता है, जंगली जानवर बेचारे आ, क्या बोलना चाहिए, आ, इनकी इनकी पूरी प्रजातियाँ खत्म हो जाती हैं। क्यों? क्योंकि उनको जो उनके उनका जो घर था रहने का वो डिस्ट्रॉय हो गया, खत्म हो गया, नष्ट हो गया। तो यहाँ पे सबसे स्ट्रॉन्ग अगर कारण लेना है हमको तो ऑप्शन नंबर सी लेना होगा, जंगली जानवरों के निवास स्थलों का नाश। ये एक बहुत बड़ी वजह बनती है जब जंगलों को काट दिया जाता है, मृदा अपरदन तो होती है, ये सारे वजह सही है, इसमें कोई गलत नहीं है, लेकिन सी ऑप्शन सबसे अधिक खतरनाक प्रभाव है कि पूरे के पूरे जंगली जानवर जो है वो विस्थापित होना पड़ता है, उनको बहुत दिक्कतों का सामना करना पड़ता है, कई प्रजातियाँ विलुप्त हो जाती हैं जो सर्वाइव नहीं कर पाती, कई दिक्कतें होती है। ठीक है, चलिए उसके बाद अगला है गंडक परियोजना किन दो राज्यों से की संयुक्त परियोजना है? तो बिहार और उत्तर प्रदेश, दूसरा उत्तर प्रदेश मध्य प्रदेश, बिहार मध्य प्रदेश, बिहार पश्चिम बंगाल। नहीं, सही जवाब है बिहार और उत्तर प्रदेश की यह संयुक्त परियोजना है। फैक्चुअल क्वेश्चन की ज्यादा डिटेलिंग हो नहीं पाती, इसलिए नॉर्मली इसे याद रख लीजिएगा बस। अब अगला कोंकण रेलवे, देखिए अच्छा स्कोरिंग सेक्शन है, यहाँ से प्रश्न पूछता ही है। कोंकण रेलवे से राज्यों के निम्नलिखित समुच्चयों में से कौन से एक को सर्वाधिक लाभ होता है? देखिए किन राज्यों में कोंकण रेलवे फैली हुई है और किनको इनका लाभ मिलता है, ये दो अलग प्रश्न है। कोंकण रेलवे जो है वो महाराष्ट्र के सोहा से, रोहा से लेकर, महाराष्ट्र के रोहा से लेकर कर्नाटक के ठोकुर तक, याद रखेगा महाराष्ट्र के रोहा से लेकर कर्नाटक ठोकुर, बीच में आ जाता है कौन सा? गोवा। तो ये राज्यों में, तीन राज्यों में फैली हुई है, महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटक। महाराष्ट्र के रोहा से लेकर कर्नाटक के ठोकुर तक। फिलहाल अगर लाभ की बात करें तो महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटक के साथ साथ केरल भी इस परियोजना से लाभान्वित होता है, इसलिए सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए। बाकी ये तो तमिलनाडु, मध्य प्रदेश, ये सब गलत हो जाते हैं, ठीक है, ये तमिलनाडु यहाँ पे गलत हो जाता है, इसके अलावा ये तमिलनाडु यहाँ गलत हो जाता है, तो तमिलनाडु में नहीं, तमिलनाडु आ जाता है आपके कहाँ पर? पूर्वी तट पे। कोंकण परियोजना जो है वो आपके पश्चिमी तट पे। तो वैसे भी आप अगर समझेंगे तो तमिलनाडु तो वैसे भी नहीं आएगा, और तीन अगर ऑप्शन में तमिलनाडु है तो ये वैसे भी ऑप्शन क्या हो जाएँगे, गलत हो जाएँगे। तो गोवा, कर्नाटक, केरल और तमिलनाडु, सॉरी ये आपका महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटक और केरल, ये वो चार राज्य हैं जो कोंकण रेलवे से क्या होते हैं, लाभान्वित होते हैं। लेकिन बोला जाए कि कोंकण रेलवे किन राज्यों में है तो ये फिर केरल नहीं आएगा, फिर ये तीन ही आएगा, महाराष्ट्र, गोवा और कर्नाटक।
ऑप्शन में गोवा पहले, कर्नाटक बाद में तो थोड़ा दिक्कत होती है। अगर महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटक अगर एक लाइन से दिया होता तो आपके लिए थोड़ा आसानी हो जाती। ठीक है तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए। चलिए अब बात करते हैं अगले प्रश्न की। अगला प्रश्न है हमारा, भारत के किस राज्य अथवा केंद्र शासित प्रदेश में मैंग्रोव क्षेत्र का प्रतिशत सर्वाधिक है? अब मैंग्रोव फॉरेस्ट की अगर बात हो रही है तो मैंग्रोव का अगर एरिया देखा जाए तो भारत में four double nine two kilometre square क्षेत्र में मैंग्रोव वनस्पति फैली हुई है, जो भारत के कुल क्षेत्रफल का, जो भारत के कुल क्षेत्रफल का 0.15 प्रतिशत है। और यही मैंग्रोव सबसे ज्यादा कहां पाई जाती है तो तीन राज्यों में याद रखेगा। पहला है पश्चिम बंगाल, दूसरा है गुजरात और तीसरे में बता दीजिएगा अंडमान निकोबार। पश्चिम बंगाल में 42.45 परसेंट एरिया में आपका जो है मैंग्रोव वनस्पति पाई जाती है। गुजरात में 23.66 प्रतिशत में पाई जाती है और अंडमान निकोबार में 13.99 प्रतिशत, ठीक है, लगभग, ठीक है, राउंड फिगर में ले सकते हैं चौदह परसेंट। तो पश्चिम बंगाल का हो गया आपका सुंदरवन का डेल्टा, पश्चिम बंगाल में सुंदरवन का डेल्टा वाला क्षेत्र आ जाता है और गुजरात में आपका कच्छ का रन आ जाता है, ठीक है, बेसिकली। और अंडमान निकोबार में भी मैंग्रोव वनस्पति पाई जाती है वहां के दलदली क्षेत्र में। तो सर्वाधिक प्रतिशत है आपका पश्चिम बंगाल, तो इसका सही जवाब हो गया आपका। अब देखिए पश्चिम बंगाल अगर ऑप्शन में नहीं होता तो गुजरात सही होता, गुजरात ऑप्शन में नहीं होता तो अंडमान निकोबार सही होता। क्लियर? तो सर्वाधिक प्रतिशत जो है वो पश्चिम बंगाल में है, ऑप्शन नंबर बी आपका सही जवाब है। चलिए अब अगला, गिर केसर को भौगोलिक विशिष्ट पहचान जीआई टैग <coughs> दिया गया, यह किसकी प्रजाति है? जैसे आपने बैगन फली नाम सुना होगा, चौसा सुना होगा, लंगड़ा सुना होगा, ठीक है, ये सब आम की प्रजाति है। वैसे ही गिर केसर भी आम की प्रजाति है, केसर मिर्च सेब की नहीं, आम की प्रजाति है, ठीक है। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी, आम। उसके बाद अगला अगला प्रश्न जो है, निम्नलिखित कथनों पर विचार करिए। पहला स्टेटमेंट कह रहा है कि भारत में मोनोजाइट और थोरियम दुर्लभ खनिज तत्वों का प्रमुख स्रोत है। तो दुर्लभ खनिज तत्वों का प्रमुख स्रोत है, ठीक है, भारत में, ये सही है, ये सब भारत में पाए जाते हैं, ठीक है। और उसके बाद दूसरा स्टेटमेंट कह रहा है कि दुर्लभ खनिज तत्वों में भारत आत्मनिर्भर है, तो भारत आत्मनिर्भर नहीं है। हाँ, प्रमुख स्रोत भारत में है, मतलब भारत में पाए जाते हैं वो ठीक है, लेकिन भारत में भारत आत्मनिर्भर है ये कहना गलत हो जाएगा।
और अगर पूछ रहा है उपयुक्त में से कौन सा कथन सत्य है तो हाँ पहला सही है, लेकिन दूसरा सही नहीं है तो दूसरा गलत है। तो पहला ही सही है, केवल एक सही है। आत्मनिर्भर बोलना अलग बात है, जब हमारे यहाँ इतने ज़्यादा हो कि हम किसी से आयात ना करें तो हम आत्मनिर्भर कहलाते हैं तो हमें आयात करने की ज़रूरत पड़ती है इन दुर्लभ खनिजों की, ठीक है? चलिए तो केवल एक सही है। उसके बाद अगला अगर स्टेटमेंट, अगला अगला प्रश्न की बात करें तो निम्नलिखित में से कौन सा देश मेकोंग गंगा कॉरपोरेशन का सदस्य नहीं है? मेकोंग गंगा की बात करें तो इसमें हमारा भारत शामिल है, Myanmar, Thailand, Cambodia, Laos Laos, Vietnam के छह देश मेकोंग गंगा कॉरपोरेशन का सदस्य हैं। तो कौन नहीं है? तो भारत है, थाईलैंड है, वियतनाम है। इसके अलावा Myanmar, Thailand, Cambodia, Laos, Vietnam भी याद रखिएगा। ऑप्शन में अगर ये भी होंगे तो वो सही होंगे, लेकिन बांग्लादेश मेकोंग गंगा का सदस्य नहीं है। तो यहाँ पे बांग्लादेश आपका गलत जवाब हो जाएगा, सदस्य नहीं है, ये सही जवाब हो जाएगा बांग्लादेश। मतलब ये नहीं है, इसका मतलब ये क्या सही है, तो बांग्लादेश इसका सही जवाब है, ऑप्शन नंबर बी। अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं अपने अगले प्रश्न की। अगला प्रश्न कह रहा है कि भारत के निम्नलिखित क्षेत्रों पर विचार करिए। उत्तर पूर्वी हिमालय, पश्चिमी घाट, पूर्वी घाट। उपयोग में से किस क्षेत्र में उष्णकटिबंधीय वर्षा वन पाए जाते हैं? उष्णकटिबंधीय वर्षा वन एक प्रकार का जंगल होता है जहां का टेम्परेचर ज्यादा होता है और वर्षा भी ज्यादा होती है। पूछ रहा है कौन सा? पश्चिमी घाट वर्षा अधिक टेम्परेचर अधिक, पूर्वी घाट वर्षा अधिक टेम्परेचर अधिक, उत्तर पूर्वी हिमालय। उत्तर पूर्वी हिमालय में वर्षा क्या होती है? कम होती है, और टेम्परेचर क्या होता है? कम होता है। उत्तर पूर्वी हिमालय वाला क्षेत्र नहीं लेंगे, हिमालय वाला क्षेत्र ठंडा प्रदेश होता है, ठंडे प्रदेशों में उष्णकटिबंधीय वर्षा वन नहीं पाए जाते। यानी कि दूसरा और तीसरा ऑप्शन नंबर बी इसका सही जवाब होगा। ठीक है, चलिए अब अगला बात करते हैं, अगले प्रश्न की बात करते हैं। अब अगला प्रश्न क्या कह रहा है? कश्मीर में झीलों के भंडार करेवा किस लिए जाने जाते हैं? करेवा जमाव, करेवा किस लिए जाने जाते हैं? केसर की खेती के लिए, सीढ़ीनुमा खेती के लिए, सेब के बगीचों के लिए, झूम खेती के लिए। तो याद रखिएगा केसर की खेती के लिए जाने जाते हैं करेवा। कश्मीर का जो करेवा क्षेत्र है वो केसर की खेती के लिए जाना जाता है, तो ये इसका सही जवाब है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस दशक में भारत की जनसंख्या की दर नकारात्मक थी?
अब नकारात्मक कब रही है ये तो सभी जानते हैं। फाइनेंस उन्नीस सौ ग्यारह से 21 के बीच की जो जनगणना थी, यानी जो, जो 1921 की जो जनगणना आई थी उसमें जो वृद्धि दर है वो नकारात्मक दर्ज की गई थी 0.3 माइनस 0.3 प्रतिशत जो है वो वृद्धि क्या रही, नकारात्मक रही। 11 की जनगणना के बाद 21 की जनगणना में वृद्धि बढ़ी नहीं थी बल्कि कम हुई थी। कितना, माइनस पॉइंट थ्री प्रतिशत कम हुई थी। कारण था वह उस समय चेचक का होना, प्लेग का होना और कई और बीमारियों का होना, जिसकी वजह से बहुत सारे लोग मर गए थे। तो पॉपुलेशन क्या हो गई थी, बढ़ने की बजाय कम हो गई थी। तो जो नकारात्मक बोला जाता है वो कौन से दशक को बोला जाता है, 1921 के दशक को बोला जाता है। 1911 से 21 का जो दशक है वो जनसंख्या की दर के नकारात्मक होने को दर्शाता है। ठीक है, तो ये ऑप्शन नंबर बी इसका सही जवाब है। अब उसके बाद अगले प्रश्न की बात करें, बकिंघम नहर भारत के किस राज्य में स्थित है? देखिए यहाँ पे बकिंघम नहर की बात कर रहा है, भारत के किस राज्य में स्थित है? ऑप्शन ए आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, कर्नाटक, पहला और दूसरा दोनों। अब थोड़ा समझिएगा, जब आप नेशनल वाटर हाईवे फोर की बात करते हैं, ध्यान दीजिएगा, नेशनल वाटर हाईवे फोर, ये आ रही है गोदावरी नदी, ये आ रही है कृष्णा नदी। अब यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, ये आ रही है गोदावरी नदी, ये आ रही है कृष्णा नदी, यहाँ से लेकर यहाँ तक, यानी कि काकी नाड़ा से लेकर मरक्कानम, नेशनल वाटर हाईवे फोर जो काकीनाडा से मरक्कानम तक है, 1050 किलोमीटर लंबी है। कितने राज्यों में है तो बता दीजिएगा, दो राज्यों में है, एक है आपका आंध्र प्रदेश और एक है आपका तमिलनाडु। तो यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, काकीनाडा आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु, ये आपका तमिलनाडु में मरक्काना। बताना यह है कि जो काकीनाडा को गोदावरी से जोड़ता है ये एक नहर है, गोदावरी को कृष्णा नदी से जोड़ने वाला एक अगला नहर है, कृष्णा नदी को मरक्कानम तक जोड़ने वाला एक नहर है। तीन नहरों को, तीन नहरों को, एक पहला नहर, ये दूसरा नहर और ये तीसरा नहर। इस नहर का नाम है काकीनाडा नहर। गोदावरी से कृष्णा नदी के बीच का नहर है आपका इलूरू नहर। और जो कृष्णा नदी से लेके मरक्कानम तक नहर है उसको बोलते हैं बकिंघम नहर। तो बकिंघम नहर जो है वो कृष्णा नदी के मुहाने से लेके मरक्कानम, और कृष्णा नदी का मुहाना जो है वो है आपका विजयवाड़ा।
विजयवाड़ा कृष्णा नदी का मुहाना है और गोदावरी नदी का मुहाना आंध्र प्रदेश का राजमुंदरी है, याद रखिएगा। गोदावरी नदी का मुहाना आंध्र प्रदेश का राजमुंदरी, कृष्णा नदी का मुहाना आंध्र प्रदेश का विजयवाड़ा। तो आंध्र प्रदेश के विजयवाड़ा से लेके तमिलनाडु के मरक्कानम तक, तो ये कौन से दो राज्यों में ये नहर है? बकिंघम नहर की अगर बात करें तो ये हो गया आपका आंध्र प्रदेश और मतलब आ, क्या बोलना चाहिए, आंध्र प्रदेश के विजयवाड़ा से लेके तमिलनाडु के आ, क्या मरक्कानम तक ये फैली हुई है बकिंघम नहर, ठीक है। तो ये आपका ऑप्शन नंबर डी आपका सही जवाब हो जाएगा। अब बात करते हैं कुछ आखिरी दो प्रश्नों की। राम सेतु किस जल डमरू के मध्य में स्थित है? ये देखिए इंडिया श्रीलंका के बीच के इस भाग को बोलते हैं, या फिर ये देखिएगा कि इंडिया और श्रीलंका के बीच में राम भगवान के द्वारा बनाया गया राम सेतु बेसिकली कहां पर है? तो याद रखना ये जो बीच वाला हिस्सा है ये ये है आपका जल संधि। इसको क्या बोलते हैं? जल संधि। जल संधि किसको कहते हैं? तो जल का वह सकरा भाग जो दो सागरों या महासागरों को जोड़ता है, तो इस तरफ की बंगाल की खाड़ी सागर और नीचे के हिंद महासागर के जल को ये जो सकरी सी पट्टी है वो जोड़ती है, और वो है एक जल संधि। और भारत में एकमात्र जल संधि है जिसका नाम है पाक जल संधि, या इसे ही बोलते हैं पाक जल डमरू। अब यहां पर पाक का नाम पाकिस्तान के नाम पर नहीं बल्कि मद्रास के गवर्नर रॉबर्ट पाक के नाम पे रखा गया। यहाँ पे रॉबर्ट, ध्यान दीजिएगा, पाक में पीएल के वाला पाक है जिसमें एल साइलेंट होता है, तो प्रोनाउंसिएशन में पाक आता है, ठीक है। तो राम सेतु किस जल डमरू के मध्य में स्थित है? तो पाक जल डमरू के मध्य में स्थित है। ऑप्शन नंबर बी इसका सही जवाब होगा। और अब बात करते हैं सबसे आखिरी प्रश्न की कि जोवाई नामक प्रसिद्ध हिल स्टेशन किस राज्य में स्थित है? ऐसे बहुत सारे हिल स्टेशन हैं अपने अपने राज्यों के, आपको पता होना चाहिए कि कोई हिल स्टेशन किस राज्य का है। तो बेसिकली ये कहाँ का है? मेघालय का। इसका सही जवाब होगा आपका मेघालय। मेघालय में ये एक फेमस हिल स्टेशन है जोवाई, ठीक है। तो इसके साथ इसके साथ आज का ये वीडियो सेशन कंप्लीट होता है। आशा करता हूं कि आपको इस वीडियो से लाभ होगा। आज के लिए बस इतना ही। धन्यवाद, टेक केयर, ख्याल रखिएगा।